नमस्कार आप देखरें न्यूस रूम लाइव आपके साथ मैं हूँ शिप्रा जहाँ बुलेटिन की शुरुवात करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ बिहार के स्कूलों से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जो छात्र पढ़ने स्कूल में जाते ह उनके लिए बड़ी खबर है क्योंकि स्कूल के टाइमिंग पर बदलाओ किया गया है सीम नितीश कुमा ने स्कूल के टाइमिंग को लेकर आज बोला है आपको बता दे दस बज़े से लेकर शाम चार बज़े तक ये स्कूल चलेंगे विहार वधान सभा में स्कूलों की टा दे दिया था ये से लेकर वो बिहार सिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचीव केके पाठक से भी बात करेंगे सुनिए सीम ने क्या कुछ कहा है तो ये सिक्षकों के बारे में वो डिपार्टमेंट में उसने कर दिया था कि 9 बज़े से 5 बज़े तो हमने पहले ही कहा कि 9 बज़े से 5 बज़े तक नहीं होना चाहिए ये तो 10 बज़े से 10 बज़े से 4 बज़े होना चाहिए ये हमने कहा है और अगर अभी उसको नहीं माना आजहीं है कि आपका बत्가 नहीं माना है कि अभी आप बोल रहे हैं पहले आप इसी समय हम करते अगर अभी नहीं सुना है आज ही हम तुर्ट बुला करके बात करेंगे और जो बात है पहले से यही तो हम चुरू से बोलते हैं हम भी तब पढ़ते थे ना भाई तरीका है इभला बताईए नौ बज़े से सुबह से लेके पांच बें तक यह ठीक नहीं है यह अगर गलत किया है उसको से बोलते हैं अरे अरे हम तो सीम नितीश कुमार को सुन रहे थे आप बिहार वधान सभा में से नितीश कुमार का यह बहुत बड़ा बयान क्योंकि आपको बता दे बिहार में फिलहाल जो स्कूल की टाइमिंग है वो सुबह 9 बज़े से लेकर शाम के 5 बज़े तक है जिसक जिसको लेकर बदलाओ की मांग उठाई जा रही थी सिक्षकों की तरफ से भी टाइमिंग में बदलाओ की मांग की जा रही थी और आज बिहार वधान सभा में विपक्ष ने इस पर सवाल उठाए तो सीम नितीश कुमार ने इसका जवाब देते वे कहा है कि सुबह 10 बये स शाम चार बजे तक ही स्कूल चलेंगे और इसको लेकर उन्होंने पहले ही निर्देश अफसरों को दे दिये थे बात नहीं मानी गई है तो इसके पीछे आखिर क्या वज़ा रही है इसके लिए वो सिक्षा इभाग के अपन मुखे सचीव से बादचीत करेंगे समवाग्दाता रजनीश हमायसा दिदिक जानकारी के साथ जुड़ेवे हैं रजनीश सीम नितीश कुमार ने आथ साफ साफ काये कि पहले उन्होंने निर्देश दे दिया था कि स्कूल के टाइमिंग में बदला हो जाए तो केके पाठक ने आखिर उनकी बात क्यों नहीं म नासिर शिक्षक विरोध कर रहे थे बलकि छात्र भी विरोध कर रहे थे कई MLC अपोजीसन हो या फिर सत्ता पाठी के जो MLC हैं उन्होंने विरोध जताया था और सीम नितीश कुमार से तकरीवन डेड़ महिने पहले ही सभी MLC ने मुलाकात की थी जिस वक्त सीम ने कहा था भरोसा दिया था कि हम केके पाठक से बात करेंगे और समझे कि अब स्कूल की टाइमिंग जो है दस से चार हो गई लेकिन उसके बाद भी जब शिक्षा विहाग से आदेश्ट नहीं आया और सुबह 9 बज़े से लेकर 5 बे तक स्कूल का टाइम चलता रहा और उसके बाद ज इस प्रकार से बिधान सभा में नाराजी जटाई है ऐसे में साब दिख रहा है कि सीम जो है कहीं न कहीं अब केके पाठक के रवईये से नाराज है और आप समझ लिजे कि अब सियम नितीश कुमार केके पाठक के कामों की तारीफी करते रहे हैं और इस बार जब वो इस पर सवाल उठा रहे हैं तो ऐसे में क्या लगता है आगे क्या कुछ हो सकता है देखिए अब सीम नितीश कुमार ने सदन में जिस प्रकार से अभी नाराजी जटाई है ऐसे में अब साब तोर से समझे कि आज शाम तक या कल तक हर हाल में शिक्षा विहां के केके पाठक को अप दस वए से लेकर शाम चार वए तक स्कूल की टाइमिंग की वह आदेश अब कहीं न कहीं अब फॉलो किया जाएगा तो सीम नितीश कुमार साफ ये भी कह रहे थे कि आप पहले बताते यानि विदायकों को उन्होंने साफ कहा कि आप पहले बताते अगर आपकी बात नहीं म होता है लेकिन अब मुख्यमंत्री हस्तक छेप करेंगे और जिस प्रकार से उन्होंने बयान दिया है अब निश्चित रूप से सुबह दस वए से चार वए जही इसकूल की टाइमिंग होगी जी शिप्रा बेलकुल रजनीश कई सारी और भी मांगे सिक्षिकों की तरफ से की जा रही थी खास्तोर पर एस ये से के पाठक सिक्षा में सुधार को लेकर जो बड़े बड़े और कड़े फैसले ले रहे थे उसका विरोध भी सिक्षिकों की तरफ से किया जा रहा था क्या लगता है उन बातों पर भी सीम नितीश कुमार गौर कर सकते हैं देखिए अब महागटवंधन की सरकार नहीं है अब सरकार एंडिये की है तो कुल बिलाकर केके पाठक के जो पत्राचार करने का तरीका है उसमें भी आप देख सकते हैं कि कमी आई है जिस प्रकार से लगातार वो कड़े पत्र जारी करते थे उस पत्राचार में अभी कमी आई है इशारा काफी है और समझे कि सियम जिस प्रकार से अभी नाराज हुए है तो कहीं न कहीं केके पाठक के जो आदेश है उस आदेश को आज ही समझे कि अब उनको पलटना होगा दूसरी बड़ी बात है सक्षमता परिक्षा को लेकर जो विहार के नियोजे शिक्षक ह उनको भी बल मिला है क्योंकि सियम नितिश कुमार पहली बार शिक्षा विहार के मामले में इस प्रकार से नाराज हुए है और केके पाठक के प्रति उन्होंने कुछ कहा है तो अब सक्षमता परिक्षा को लेकर जो शिक्षक है वो उमीद में है कि आज सियम नितिश कुमार हो सकता है कि आज केके पाठक से बुलाकर बात्षीत करें जहां पर शिक्षा विहाग के और अधिकारी हो सकते हैं क्योंकि कई अधिकारियों के साथ वारता की बात कही जा रही है जो सुत्र बता रहे हैं कि दीपक कुमार जो CM के प्रधान सचीव हैं वो शिक्षा विहाग से क इस प्रकार से खुल कर बोले हैं कि स्कुलों की टाइमिंग जो है हम बर्दास्ट नहीं करेंगे सुबह नौ से पांच ऐसे में कई और बदलाव होने की भी संभावना है और विहार के टीचर जो है उमीद में बैटे हुए है शिप्रा बिल्कुल रजनीश क्या लगता है आपको और कितना वक्त लेगा इसके फाइनल होने में क्योंकि सेमतीश कुमार आज काफी इसको लेकर कड़ी आपतिनों ने जताई है और साथे साथ कहा भी है कि जल से जल निर्देश चारी कर दिया जागा तो क्या माना जाए एक से दो दि से खुश नहीं है मैं आपको बता दूँ पिछले 24 घंटे का एक पत्र राजभावन से जारे हुआ है जिसमें विश्व विद्यालियों के तमाम वाइस चांसलर को राइस्टार को आदेश दिया गया है कि शिक्षा विहाग का जो दो और तीन मार्च को जो वर्क्शॉप है उसमें शिक्षा विहाग के आदेश को आपको नहीं मानना है और विश्व विद्यालियों के तमाम जो अधिकारी है उनको अनुमती नहीं दी जाती है कि शिक्षा विहाग के वर्क्शॉप में आप जाएं तो राजभावन और केके पाठक के भी जो रिष्टे हैं उसमें बहुत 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 शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और दर्शिकों को एक बार फिर से सुना आते हैं आज सीम नतीश कुमार ने बिहार वदान सबा में क्या कुछ कहा है ये सिक्षकों के बारे में वो डिपार्टमेंट में उसने कर दिया था कि 9 बजे से 5 बजे तो हमने पहले ही कहा कि 9 बजे से 5 बे तक नहीं होना चाहिए ये तो 10 बजे से 10 बजे से 4 बजे होना चाहिए ये हमने कहा है और अगर अभी उसको नहीं माना है अरत आप लोग आफी लोग देखे रहते काते क्यों नहीं सुना तो उसी समय हम करते अगर अभी नहीं सुना है आज ही हम तुरक्त बुलाकर के बात करेंगे और जो बात है पहले से यहीं तो हम चुरू से बोलते हैं हम भी तब पढ़ते थे न भाई तो जो तरीका है इभला बताईए नौ बज़े से सुबह से लेके पांच में तक यह ठीक नहीं है यह अगर गलत किया है